भदोही से ये आवाज़ उठ रही है कि देश में बदलाव होनी चाहिए और TMC के बारे में भदोही का बहुत पुराना जुड़ाव कलकत्ता से भी है। तो लोगों ने बताया है कि ममता दीदी की सरकार बंगाल में किस तरह से है। वो एक विश्वास जनता को होता है कि हम लोग चार पीढ़ी से राजनीति में हैं, भारतीय जनता पार्टी इस बार एक भी सीट नहीं जीतने जा रही है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं श्रेष्ठ यूपी, मैं हूं आशुतोष। हमारे साथ भदोही के प्रत्याशी हैं, हम इनसे बात करेंगे कि किस तरह का चुनाव प्रचार हो रहा है और किस तरह की तैयारी है, क्या लग रहा है सर?
Thank you Ashutosh. बहुत अच्छी तैयारी चल रही है। हम लोग लगभग एक महीने से भदोही में वास कर रहे हैं। आज क्योंकि नवमी का हवन था तो उसके लिए हम लोग यहाँ औरंगाबाद आए थे। बहुत अच्छा चल रहा है, जनता का प्रेम और आशीर्वाद मिल रहा है। मुझे भरोसा है कि भदोही से ये आवाज़ उठ रही है कि देश में बदलाव होनी चाहिए और मुझे लगता है कि इस चुनाव में देश में वास्तव में बदलाव होगा।
और बीजेपी दावा कर रही है 80 में 80 और 400 पार।
अच्छा, तो ये हो सकता है उनका दावा हो। हम लोग को याद है बंगाल में उनका दावा था 200 के पार, 100 के नीचे आ गए। तो कहीं ये देश में ना हो जाए, यूपी में ना हो जाए कि जो दावा कर रहे हैं उसके आधे से भी कम आ जाए।
जी, और TMC से आप चुनाव लड़ रहे हैं तो वहाँ पे किस तरह का माहौल है? एक अलग पार्टी जो पश्चिम बंगाल में है और उसी के अलायंस से आप यहाँ चुनाव लड़ रहे हैं, तो कुछ लोगों में अलगपन दिख रहा है कि प्रेम मिल रहा है बराबर?
हम लोग को जनता का प्रेम तो मिल ही रहा है और विशेष करके इस कारण से मिल रहा है क्योंकि TMC नहीं है और TMC के बारे में भदोही का बहुत पुराना जुड़ाव कलकत्ता से भी है। कलकत्ता के बहुत लोग भदोही भी रहते हैं और भदोही के बहुत लोग कलकत्ता भी रहते हैं। और इन लोगों ने जब जब विचारों की आदान प्रदान हुई है तो लोगों ने बताया है कि ममता दीदी की सरकार बंगाल में किस तरह से है, उनकी क्या उपलब्धियां हैं, यहाँ के लोग भली भांति जानते हैं। और क्योंकि इंडिया अलायंस की बात है, तीनों पार्टी जो इंडिया अलायंस में मुख्य रूप से हम लोग का सहयोग कर रहे हैं, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो, चाहे वो samajwadi party हो, चाहे वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस हो, तीनों पार्टी के कार्यकर्ता भदोही ज़िले में बिल्कुल लग के हमारा प्रचार कर रहे हैं। हमको बहुत खुशी इस बात का है कि जो मिलान हो गया है वहाँ पे, ये मुझे भरोसा दिलाता है, विश्वास दिलाता है कि हम लोग भाजपा का सामना कर पाएंगे।
जी, आप लगातार गांव में जा रहे हैं, कैंपेनिंग कर रहे हैं, तो युवाओं का रुझान किस तरह है, महिलाओं का रुझान किस तरह का है?
युवा निश्चित रूप से आक्रोशित हैं और महिलाएं भी। जो महंगाई का भार पड़ता है वो सबसे ज़्यादा महिलाओं पे पड़ता है, उनकी आवाज़ उठ रही है। नौजवान रोज़गार के लिए, शिक्षा के लिए, स्वास्थ्य की व्यवस्था के लिए बहुत चिंतित हैं और उनकी आवाज़ भी उठ रही है। और मुझे लगता है कि ये बहुत बड़ी चुनौती है भारतीय जनता पार्टी के लिए कि जो 14 और 19 में नौजवान और महिलाओं का जो वोट उनको मिल रहा था वो इस बार उनको नहीं मिलने जा रहा है।
जी, बात करें तो आप चौथी पीढ़ी हैं, राजनीति में आपका परिवार लगातार सेवा करता आ रहा है, पंडित जी से लेके अब तक, तो किस तरह का लगता है आपको कि आप इस सेवा भाव में जा रहे हैं?
वो एक विश्वास जनता को होता है कि हम लोग चार पीढ़ी से राजनीति में हैं और चार पीढ़ियों में किसी को हम लोग से शिकायत नहीं है। हम लोग ने कभी किसी का बिगाड़ा नहीं है, जब भी कोशिश किया है तो क्षेत्र का बनाने का, उस क्षेत्र के लोगों को आगे बढ़ाने का प्रयास किया है। और ये जनता भली बात जानती है। भदोही के लोग मुझे अपना समझ के वहाँ पे हाथों हाथ ले लिए हैं और इसीलिए मेरा चुनाव वहाँ पे काफ़ी आसान हो गया।
बात करें तो इंडिया अलायंस से कितनी सीट आएगी उत्तर प्रदेश और देश में?
अब मैं आ, ये मेरा काम नहीं है, मगर मैं निश्चित रूप से ये देख रहा हूँ अपने आसपास। अगर आप इस पूर्वांचल के इस कोने को लीजिएगा तो मुझे भारतीय जनता पार्टी की एक सीट शायद कुछ अभी मजबूत स्थिति में दिखती है, क्योंकि वहाँ से प्रधानमंत्री जी लड़ते हैं। नहीं तो आप चंदौली लीजिए, गाजीपुर लीजिए, आजमगढ़ लीजिए, जौनपुर लीजिए, लालगंज लीजिए, मछली शहर लीजिए, भदोही लीजिए, फूलपुर लीजिए, इलाहाबाद लीजिए, मिर्ज़ापुर लीजिए, और सोनभद्र में तो अभी प्रत्याशी आए नहीं हैं किसी भी पार्टी के। मगर ये जब सारी सीट आप ले लीजिएगा तो इसमें भारतीय जनता पार्टी इस बार एक भी सीट नहीं जीतने जा रही है।
आपके लोकसभा में बसपा का भी पत्ता खुलना बाकी है, तो क्या लगता है अगर कोई भी प्रत्याशी आएगा तो समीकरण पर कुछ असर पड़ेगा?
निश्चित रूप से समीकरण में तो अंतर पड़ता है जब प्रत्याशी आते हैं, आ, पर ये ये भी तय हो गया है कि भदोही में जो लड़ेगा वो हम ही से लड़ेगा।
जी, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
वाराणसी से आशुतोष उपाध्याय।
उत्तर प्रदेश की हर खबर से अपडेट रहने के लिए श्रेष्ठ यूपी को करें सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाएँ और देखते रहें श्रेष्ठ यूपी।